मित्रो, अगर किसी को ज़्यादा क्रोध आता है, बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, तो उसके लिए मैं सीधा साधा सरल उपाय बताने जा रहा हूँ, ये देख ले हैं मित्रो, ये है आम ले का मुरब्बा, आम ले का मुरब्बा, आप घर पर बना सकते हैं, या फिर बाजार से बना हुआ, भी खरी सकते हैं, तो आप यूट्यूब पर देखकर, अगर घर पर बनाएंगे तो सस्ता पढ़ेगा, जो मैंने ये बनाया है, ये सस्ता पढ़ गया है, तीस रुपे किलो मेंने, ये आमले खरी दे थे, और चीनी से बनाए हुए हैं ये, तो मैं एक वार फिर बता दूँ, कि जिनको ज़्यादा क्रोध आता है, गुस्सा आता है, वो इसको एक आमले का मुरब्बा, इसमें मैंने आठ रखे हैं, दिखाने के लिए, तो आपको एक मुरब्बा, आमले का एक मुरब्बा, सुबह खाना है, और शाम को जो खाना है, वो मैं दिखाने जा रहा हूँ, तो मित्रो, सुबह एक आमले का मुरब्बा, सुबह खाके, रात्री के भोजन के बाद, लगवग सोने से एक घंटा पहले, यह है गुलकंत, गुलकंत गुलाब के फूलों से बनता है, या आप अपने घर पर भी बना सकते हैं, या फिर बहुत सी कॉम्पनी बनाती है, पतंजली भी बनाता है, डावर भी बनाता है, और कई बनाते हैं, यह घर पर बनाया हुआ है, देख ले, तो यह 15 से 20 ग्राम खाते जाएंगे और दूद पीते जाएंगे, इस तरह से रोज सुबह एक आमले का मुरब्बब खाएंगे, और रात्री के भुजन के बाद, एक गण के बाद, 15 से 20 ग्राम गुलकंद, दूद के साथ खाएंगे, तो कुछ एक दिन सेवन करने से, आपका क्रोथ और गुस्सा ठीक हो जाएगा, आपको गुस्सा नहीं आएगा, ये बहुत सीधा साथा सरलुपा बताया आए, आप करके देख लें, और कॉमेंट्स में जरूर इसका रिमार्क दें, कि आपको फाइदा हुआ ये नुक्सान, नुक्सान तो कुछ है ही नहीं, अगर मित्रों ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे, तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेर करना न भूलें, इसी के साथ नमस्कार, नित्रपाद दुर्गादास को स्वाह करने हां,